हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएँगे लस्सी। लस्सी बनाने के लिए हमने यहाँ पर ताज़ी दही लिया है। दही को हम डालेंगे बड़े बर्तन में। बड़े बर्तन में डालने के बाद हम इसमें डालेंगे पाँच से छः काजू और बादाम को पीस लेंगे। तो यहाँ पर हम जार में डाल देंगे पीसने के लिए। इसमें हम डालेंगे दो से तीन इलायची। इलायची को भी डाल देंगे। डाल करके सभी को पीस लेंगे। पीसने के बाद हम डाल देंगे दही में। दही में डालने के बाद इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच पिसा हुआ चीनी। चीनी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे केसर वाला दूध। तो इन सभी को हम डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बर्फ़। बर्फ़ डालने के बाद हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो दो मिनट के लिए हम दही को फेंट लेंगे। तो दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरा पूरा वीडियो देखिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर हमने दही को लगातार चलाते हुए दो मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है। अच्छे से फेंटने के बाद हम इसे कप या गिलास में डाल देंगे। तो दोस्तों, आप भी इस तरह से घर पर बना सकते हैं ताज़ी दही से ताज़ी लस्सी बहुत ही आसान तरीके से। तो यहाँ पर हम ग्लास में डालने के बाद ऊपर से गार्निश कर लेंगे। तो ऊपर से गार्निश करने के लिए यहाँ पर हमने काजू और बादाम लिया है, तो ऊपर से हम डाल देंगे। उसके बाद ये हमारा लस्सी बनके तैयार है। तो दोस्तों, हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।